आज की इस वीडियो में हम आपको aryan khan को लेकर Hrithik Roshan के emotional होने के बारे में बताएंगे। वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन को भी क्लिक कर दें। shahrukh khan के बेटे aryan khan के ड्रग्स केस में फंसने पर Hrithik Roshan की एक्स वाइफ सुजैन खान अपना सपोर्ट जता चुकी हैं। अब ऋतिक ने आर्यन के लिए एक लंबा और काफ़ी मोटिवेशनल लेटर लिखा है। ऋतिक ने लिखा कि ये बुरा वक्त ही है, आगे उनका कल अच्छा बनाने वाला है, लेकिन उन्हें खुद को संभालना है और अंदर की अच्छाइयों को मरने नहीं देना है। आर्यन को 2 अक्टूबर को कार्डेलिया क्रूज पर रेड के दौरान नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो ने हिरासत में लिया था। इसके बाद से 7 अक्टूबर तक एनसीबी ने आर्यन की कस्टडी ली थी। ऋतिक ने डेट के साथ 7 अक्टूबर को ये लेटर लिखा है। ऋतिक ने लिखा, मेरे प्यारे आर्यन, जिंदगी अजीब सफर है। यह बढ़िया है क्योंकि यह अनिश्चित है। यह बढ़िया है क्योंकि अधिक परिस्थितियां ला देती है, लेकिन ईश्वर दयावान है, वह सिर्फ मजबूत लोगों को कठिन परिस्थितियों में डालते हैं। आपको तब पता चलता है कि आपको चुना गया है, जब उथल-पुथल के बीच जब आपको खुद को संभालने का प्रेशर भी फील होता है। और मुझे पता है कि तुम्हें इस वक्त ये फील हो रहा होगा। गुस्सा, कंफ्यूजन, मजबूरी, यही सब चीजें तुम्हारे अंदर के हीरो को तपाकर निकालेगी। लेकिन सावधान रहना, यही चीजें तुम्हारी अच्छाई, तुम्हारी दयालुता, करुणा, प्यार, इन सबको भी जला सकती है। खुद को तपाओ, लेकिन एक हद तक। गलतियां, गिरना, जीत, सफलता सब बराबर ही है। अगर आपको ये पता है कि किस हिस्से को अपने साथ रखना है और किसको अनुभव से निकाल फेंकना है, लेकिन याद रखो कि इन सब के साथ तुम बेहतर बन सकते हो। मैं तुम्हें बचपन से जानता हूँ और तुम्हें बड़े होने तक भी जानता हूँ। इसको स्वीकारो, जो भी अनुभव है उसे स्वीकारो। ये तुम्हारे पुरस्कार हैं। यकीन मानो, वक्त के साथ जब तुम इन सब चीज़ों को जोड़कर देखोगे, मैं वादा करता हूँ तुम्हें सब समझ आ जाएगा। बस अगर तुमने डेविल की आंखों में आंखें डालकर घूरा और शांत रह पाए। शांत रहना, ध्यान देना, ये पल तुम्हारा कल बना रहे हैं और कल एक तेज सूरज चमक रहा होगा, लेकिन इसके लिए तुम्हें अंधेरे से होकर गुजरना होगा। शांत, स्थिर और खुद को संभालो, रोशनी पर यकीन करो, अंदर से ये हमेशा तुम्हारे अंदर है। Love you man. Guys, जिस तरह से Hrithik Roshan ने aryan khan के बारे में ये सब लिखा, इस पर आपको क्या लगता है? aryan khan को बेल मिलेगी? हमें कमेंट करके अपनी राय ज़रूर बताएं।